भुट्टिको सहकारिता के अग्रदूत ठाकुर वेदराम की जैन्ती पर कल राश्रिय पुरुसकार सम्भान समारोह का आयोजन किया गया। देश की अग्रणी सहकारी सभाब भुट्टिको के कुलुस्थित परिसर में विभीन विभूतियों का उनके ख्षेतर में बेहतरी इनकारिय के लिए सम्भानित किया गया। अंतरराश्रिय पुरुसकार समारोह में मुख्य आतिती के रूप में जीवी पंत क्रिशी विश्व विद्याले के पूर्व कुलपती डॉक्टर तेज प्रताप शामिल हुए जबकि समारोह की अध्यक्षता भुट्टिको के अध्यक्ष पूर्व बागवानी मंत्री सत्य ठाकुर ने की इस अध्यक्ष प्रकाश ठाकुर ने कहा कि ठाकुर वेदराम के जयनती के अफसर पर विभीन क्षेत्रों में लिखनीय योगदान के लिए पुरुसकार प्रदान किया जाते हैं उन्होंने कहा कि केंदर सरकार द्वारा भी सहकारिता के क्षेतर को बढ़ावा दिये जाने के प्रयास किया जा रहे हैं या जिनका योगदान सहकारता में है फिर उसके बाद जिनका योगदान पत्रकारता क्षेतर में है साइते के क्षेतर में है लोग साइते के क्षेतर में है या जिनका पहाड़ी कला संस्कृति और कला के क्षेतर में है तो इनको यह अवार दिये जाते हैं पहार सरकार की बड़ी कोशिश है कि सहकारता को आगे ले जाएदा, अलग से बिवाग बनाए, मंत्राल है बड़ा पहली बार, तो अभी उसमें नीती जल्दी मुझे लगता कि घोशित हो जाएगा, और वैसे भी अभी नावाड की बहुत सारी स्कीमें ऐसी जिससे की, जो है सुसाइटीज है, उनको कहा गया है कि वो विविन क्षेतरों में काम करें, और दो क्षेतर भी किसी और में, उससे करांती आईगी और लोगों में जो बिरसगारी वो खत्म होगी पुरसकार प्राप्त करने वाली विभूतियों ने कहा, कि इस तरह कि पुरसकारों के मिलने से उन्हें और अधिक जोश से काम करने की प्रेड़ना मिलती है यह जो पुरसकार मिला है, एक किसम की संजीबनी वूटी है, और जिसकी बज़ा से आदमी और आगे अच्छा कारे करने की कोशिश करेगा जो यह पुरसकार इन्होंने दिया है, तो मैंने सहिते में भी किया है और कला में भी किया है कल में भी मैंने अपने देश बर में और बदेशों में भी गया हूँ करते हैं तो सिर्फ एक ही नाम लिखते हैं डॉक्टर किसी को ब्लड की जूर्थ पढ़ती थी तो मेरा नाम लिखते हैं कि आड़ की दुकान में जाईए आप लोग परवाँ जाके आपको ब्लड मिलेगा एक सो पांच में डॉनेट कर चुका हूँ लेकिन मेरी एक सिर्कास शाशन और परशाशन से एक बिनमर में वेदन है कि हर साल जब 26 जनवरी 15 अगास्त या हिमाचल डेवाले दिन जब ये लोग बिविन खित्र में उलेख निये काला करने वालों को सुमानीत करते हैं लेकिन ये लोग रखदान करने वालों को भूल जाते हैं हमें बेशिक ना करें लेकिन अन्य को करेंगे तो उससे और भी लोग मतिसे प्रोसाइत होंगे